साँड़ और चूहा। एक समय एक गांव में बलशाली साँड़ रहता था। एक दिन वह साँड़ एक वृक्ष के नीचे विश्राम कर रहा था। वह गहरी निद्रा में डूब गया और जोर से खर्राटे भरने लगा। उस वृक्ष के पास एक बिल में एक चूहा रहता था। वह साँड़ के खर्राटों की आवाज़ से चूहे की शांति भंग हुई। वह बाहर आया तो पाया कि बड़ा साँड़ खर्राटे भर रहा है। चिड़चिड़ा चूहा गया और साँड़ की नाक पर नाखूनों से खरोंचा। साँड़ जागकर क्रोध से उस पर गरजा। उसने चूहे को देखा और उसके पीछे दौड़ पड़ा। चूहा बचकर भाग निकला। उसने अहाते की दीवार में एक छेद पाया और उसके भीतर छिप गया। साँड़ ने चूहे को दंड देने का पक्का निर्णय ले लिया। वह पगलाकर गरजने लगा। उसने चूहे पर चिल्लाया, ए शरारती चूहे, तुरंत बाहर आ, नहीं तो मैं तुझे वहीं दफना दूंगा। साँड़ अपने सिर से दीवार ठोकने लगा, परंतु इससे बात नहीं बनी। साँड़ के एकाएक क्रोधित होने पर चूहा हंस पड़ा। उसने कहा, क्या तुम पगला गए हो? मैं इस छेद में सुरक्षित हूँ। तुम मुझे जबरदस्ती बाहर नहीं निकाल सकते। तुम्हें पता होना चाहिए कि बल से हमेशा समस्या हल नहीं होती है। फिर भी साँड़ आसानी से हार मानने वाला नहीं था। उसने चूहे को पकड़ने का बारंबार प्रयत्न किया, परंतु वह नहीं पकड़ पाया। तब उसने चूहे के कहे शब्दों को स्मरण किया। धीरे से उसका क्रोध कम हुआ। साँड़ स्वयं में बड़बड़ाता हुआ, बल से हमेशा समस्या हल नहीं होती है, वृक्ष के पास लौट आया।